नमस्ते, मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं The Lallantop. पश्चिम बंगाल के एसएससी घोटाले में लगातार परतें खुल रही हैं। ईडी ने arpita mukherjee के 8 बैंक खातों को फ्रीज कर दिया है। बताया जा रहा है कि ये सभी बैंक अकाउंट अर्पिता के नाम पर चल रही कथित फर्जी कंपनियों से जुड़े हैं। साथ ही अर्पिता के ड्राइवर ने भी कई सारे खुलासे किए हैं। India Today की रिपोर्ट के मुताबिक ईडी की जांच में arpita mukherjee की कुछ कथित शेल कंपनियां सामने आई थी। ईडी ने इन 8 कंपनियों के खातों को सीज कर दिया है। इसके अलावा ईडी पार्थ चटर्जी और अर्पिता के रिश्तेदारों के बैंक खातों की भी जांच कर रही है। India Today की रिपोर्ट के मुताबिक अर्पिता मुखर्जी के ड्राइवर Pranab Bhattacharya ने इस बात की पुष्टि की है कि अर्पिता मुखर्जी के पास कई सारी लग्जरी कारें हैं, जिनमें से फिलहाल 4 गायब हैं। प्रणब का कहना है कि उन्हें सिर्फ अर्पिता की Honda City car चलाने की इजाजत थी, उन्होंने बाकी कारों को नहीं चलाया है। ड्राइवर ने बताया, मैं उनको Honda City car में उनके कस्बा वाले ऑफिस और नेल आर्ट के पार्लर में ले जाया करता था। मुझे दूसरी कार चलाने की इजाज़त नहीं थी और मैंने पिछले 3 महीनों से उन कारों को देखा भी नहीं है। इसके आगे ड्राइवर प्रणब ने बताया, पार्थ दा कई बार उनसे मिलने आया करते थे। कई बार जब मैं शिफ्ट खत्म कर जा रहा होता था तब पार्थ चटर्जी अर्पिता के घर आते थे। जब ईडी ने छापा मारा उस वक्त भी मैं वहां मौजूद था। ईडी ने मेरा फोन ले लिया था और मुझे इंतजार करने के लिए कहा था। ईडी के अधिकारियों ने मुझसे अर्पिता के बारे में पूछताछ की। मैं अर्पिता के लिए इस साल जनवरी से काम कर रहा हूं। मुझे हर बार टाइम पर सैलरी मिलती थी, लेकिन इस महीने मुझे पैसे नहीं मिले और ईडी ने मेरा फोन भी जब्त कर लिया है। मुझे डर नहीं लग रहा है क्योंकि मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है। Pranab Bhattacharya का कहना है कि अर्पिता की दूसरी गाड़ियां कहाँ हैं इसकी उन्हें कोई जानकारी नहीं है। उसने कभी उन कारों के बारे में नहीं पूछा क्योंकि उसे उन्हें चलाने की इजाज़त नहीं थी। जो कारें गायब हैं उनमें Mercedes Benz, Audi A4, Honda CR-V और Honda City car शामिल हैं। इनमें 2 कारें, एक Honda City और दूसरी ऑडी अर्पिता मुखर्जी के नाम पर ही दर्ज हैं। जांच एजेंसियां इन कारों की तलाश में सीसीटीवी फुटेज को भी खंगाल रही हैं। जहां एक ओर ईडी धड़ाधड़ छापे मारकर अर्पिता मुखर्जी के ठिकानों से करोड़ों रुपए और करोड़ों का सोना जब्त कर रही है, वहीं दूसरी ओर खबरों के मुताबिक अर्पिता की मां मिंती मुखर्जी कंगाली में जीवन काट रही हैं। आज तक की रिपोर्ट के मुताबिक मिंती मुखर्जी उत्तर 24 परगना जिले के बेलघोरिया इलाके में एक पुश्तैनी मकान में अकेली रहती हैं। जानकारी के मुताबिक ये मकान करीब 50 साल पुराना है और काफी जर्जर हो चुका है। मिंती मुखर्जी काफी बीमार हैं और वो अपना काम खुद नहीं कर सकती हैं। आज तक के मुताबिक मिंती मुखर्जी के घर में कोई लग्जरी सामान नहीं है, लेकिन अर्पिता ने अपनी मां की देखभाल के लिए 2 हाउस हेल्प को रखा हुआ है जो उनके खाने पीने और बाकी जरूरतों का ध्यान रखती हैं। आसपास के लोगों के मुताबिक अर्पिता मुखर्जी कभी-कभी अपनी मां से मिलने आती थी, लेकिन वो ज्यादा समय तक यहाँ नहीं रुकती थी। लेकिन हाल फिलहाल के समय उन्होंने अर्पिता को यहाँ नहीं देखा है। वहीं दूसरी ओर मिंती मुखर्जी बेटी अर्पिता के बारे में कोई बात करना नहीं चाहती हैं। उनका कहना है कि वो अपने घर में आने जाने वाले किसी भी व्यक्ति से इस बारे में कोई भी बात नहीं करना चाहती हैं। देखते रहिए The Lallantop और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। धन्यवाद।